की जीवन से ज़्यादा बड़ी चीज़ कोई नहीं है। घटनाएँ बोलकर नहीं आएगी। हमें हर प्रकार की घटनाओं को ध्यान में रखते हुए हर चीज़ के इंफ्रास्ट्रक्चर को बेहतर करना होगा। हर जगह पर आर्थिक लाभ नहीं देखे जा सकते हैं। जिस तरीके के घटनाक्रम हुए, वो वो दर्दनाक सीन सोचकर ही दिल डर जाता है कि सच में कितनी भयानक वो सिचुएशन रही होगी जिस समय उस दरवाजे से पानी एंट्री कर रहा होगा और निकलने के हड़बड़ी रही हो या निकलने की कुछ जल्दबाजी या कोशिश कर रहे होंगे विद्यार्थी, वो कितना दर्दनाक मंजर रहा होगा। मैं नहीं चाहता हूँ कि किसी के भी सपने में, कल्पनाओं में ऐसी चीज़ भी आ जाए। पर बहुत ज़रूरी है हमें एकजुट होना। हर व्यक्ति को, न केवल पेरेंट्स को, समाज के हर नागरिक को, क्योंकि हम ही लोग यहाँ पर बसे हैं, हम ही लोग रहते हैं, हमारे ही संपर्क में है विद्यार्थी। जो विद्यार्थी जिनके कमरों में रह रहे हैं, जिनके इंस्टीट्यूट में पढ़ रहे हैं, जिनके साथ उनका आना जाना या बैठना है, जिस लाइब्रेरी में वो जा रहे हैं, वो सब हम ही हैं। हमें जवाबदेहिता लेनी पड़ेगी। हमें स्वीकार करना पड़ेगा कि हमारी खामियों को हमें दूर करना चाहिए। सबसे बड़ी मैं रिक्वेस्ट करूँगा कि कोई भी केंद्र सरकार की बात करे, राज्य सरकारों की बात करे, कहीं की भी बात हो, केवल दिल्ली की बात नहीं है, कोटा हो या फिर हम बात करेंगे कि महाराष्ट्र में लातूर जैसा क्षेत्र होता है, या फिर मैं बात करूँगा कि दक्षिण भारत में हैदराबाद जैसी जगह होती है, जहाँ पर भी अलग-अलग कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की बच्चे तैयारी कर रहे हैं। हमें सबसे पहले इस बात को तय करना होगा कि हमारे हर भारतीय, खास करके युवाओं की जो जीवन रिस्क में लगातार बन रहा है, इसको कैसे न्यूनतम करें। एक विद्यार्थी का जीवन पहले से ही संकटों में है और उस सिचुएशन में हम उसकी अगर पूरी तरह से मदद नहीं कर पा रहे तो हम कैसे माने कि वो अपनी योग्यता के आधार पर चीज़ों को बेहतर कर पाएगा। मैं आज के इस वीडियो में बस इतनी सी रिक्वेस्ट करूँगा कि हमें जवाबदेहिता तय करनी पड़ेगी हर जगह पर, एक नागरिक के तौर पर, एक परिवार के तौर पर, एक पेरेंट्स के तौर पर, एक समाज के तौर पर, और केवल घटनाओं के बाद नहीं, घटनाओं के पूर्व। कैसे संभव हो पाया कि उस दौरान किसी का भी नजरें नहीं गई होगी कि क्या घटनाक्रम वहाँ आसपास हो रहा है। इस घटना के बाद न केवल जवाबदेहिता तय हो, बल्कि ज़िम्मेदारी भी लेने का एक माजदा रगे लोग। कब तक राजनीति ही चलती रहेगी? क्या मानवीय?